Bihar में जाति आधारित गणना का दूसरा चरण आज से शुरू हो गया। आज से जनगणना कर्मी घर घर जाकर यह सवाल करेंगे कि आप किस जाति से आते हैं, जिसके बाद उसको निर्धारित कोड संख्या के तहत दर्ज किया जाएगा। इसे लेकर सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से एक ऐप भी तैयार किया गया है, जिसमें गणना कर्मी सभी तरह के डाटा को अपलोड करेंगे। वहीं इस बार दूसरे चरण की गणना को लेकर प्रत्येक डेढ़ सौ घरों पर एक गणना करने की व्यवस्था की गई है। गणना कर्मी को अपनी सुविधा के हिसाब से गणना करना है। उन्हें यह लक्ष्य नहीं दिया गया कि एक दिन में कितनी संख्या में घरों में जाकर आपको गणना करना है। इसके साथ ही जाति आधारित गणना से पहले बिहार में घरों की नंबरिंग की गई थी। सर्वे के दौरान घरों के आगे नंबर दिए गए थे। घरों के नंबर की एंट्री गणना को लेकर बनाई गई वेबसाइट और पोर्टल पर अपलोड की गई। इसके बाद अब राज्य में जाति आधारित गणना को घर घर पहुंचे गणना कर्मी जाति की जानकारी करेंगे। इसे लिखने में उन्हें बहुत अधिक समय नहीं लगे। इसके लिए उनके ऐप पर पहले सभी जातियों के कोड डाले गए हैं। बस उन्हें कोड फिक्स करना होगा, जिसके आधार पर जाति की गणना हो जाएगी। इसके बाद आर्थिक स्थिति से जुड़े सवाल भी पूछे जाएंगे। इसके साथ ही इस बार के गणना में घर में कितने लोग नौकरी करते हैं, घर के लोग कौन सा कारोबार करते हैं, घर का कोई सदस्य अगर बिहार से बाहर रहता है तो इसकी जानकारी भी जाति आधारित गणना के दौरान ली जाएगी। इसके साथ ही घर में कितनी संख्या में मोबाइल, कंप्यूटर या फिर टीवी है, यह भी जाति आधारित गणना के दौरान पूछा जाएगा। इसी तरह किस घर में कितनी संख्या में वाहन है, यह जानकारी भी जुटाई जाएगी। आपको बता दें कि दूसरे चरण के गणना को लेकर राज्य मुख्यालय के स्तर पर ऐसी व्यवस्था की गई है कि एक क्लिक पर यह मालूम हो जाएगा कि किस प्रखंड में एक दिन में कितनी संख्या में जाति आधारित गणना का काम हुआ, कितने घरों में गणना हुई और क्या रिपोर्ट आई है। Bureau report, news P R live, Patna.